नमस्कार दोस्तों, हमारे भारत के अंदर बहुत सारे वकील ऐसे भी हैं जो एक दिन का अपना एक Crore रुपए तक चार्ज करते हैं और एक Crore रुपए अपना कमाते हैं। यानी कि अगर हम ऑन एन एवरेज बात करें तो वो एक साल के करीब 300 Crore रुपए से ज़्यादा अपना अर्न करते हैं। बहुत सारे वकील ऐसे हैं हमारे इंडिया के अंदर। तो आपको उनका भी एक पर्सपेक्टिव समझना पड़ेगा कि वो ऐसा अमाउंट कैसे चार्ज करते हैं, क्यों चार्ज करते हैं, क्या-क्या तरीके के फीस स्ट्रक्चर होते हैं। एक वकील के साथ में आपको काम करना है, अपना काम करवाना है, अपना केस अपना करवाना है, तो कौन-कौन सी फीसेज जो वकील को चार्ज करनी चाहिए, क्योंकि जो एक अपना इनिशियल स्टेज पे लॉ ग्रेजुएट होता है उसको जानकारी नहीं होती है कि भाई मेरे को कैसे एंगेज होना है और क्या फीस चार्ज करनी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये डिपेंड करता है कि अपने अपने स्किल्स के ऊपर। आप लोग भी बहुत अच्छे से जानते होंगे कि भाई कोई वकील ऐसा है जो अपना सौ रुपए दिन का कमाता हो और वो भी ना कमाता हो। कोई वकील ऐसा है, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया है, जो एक लाख रुपए का एक मिनट का अपना चार्ज करते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है advocate to advocate, skills to skills, कि कितना कानून आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है, कितने जजमेंट्स आपको अच्छे से याद है, कितने केसेस आपने सॉल्व कर रखे हैं, कितने केसेस आपने जीते हैं। बट मुद्दे वाली बात पे हम बात करते हैं कि फीस का यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या होता है। सबसे पहले यहाँ पे जो वकील, एक अच्छा वकील की मैं बात कर रहा हूं, एक्सपीरियंस वकील की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। एक्सपीरियंस और अच्छे में अंतर होता है। अच्छा वकील आप जो है सभी लोग होते हैं, सभी लोग अच्छे वकील होते हैं, लेकिन एक्सपीरियंस वकील हर कोई नहीं होता। एक्सपीरियंस वकील वही होगा जिसके पास एक तो क्लाइंट्स अच्छे खासे आए होंगे। कैसे आए होंगे? उसके अच्छे वकील होने के साथ साथ उसने जो पर्टिकुलर वकील ने अपना केस को अच्छे से प्रोसिक्यूट करा होगा, क्लाइंट को अपनी रिलीफ दिलाई होगी, तो वहीं से ही उसका एक अच्छा वकील के साथ साथ एक सीनियर एक्सपीरियंस का भी जुड़ना चालू हो जाता है। आप कम उम्र के अंदर अपना अच्छा वकील बन जाओ, अपने अच्छे अच्छे केसेस आप डील करोगे, क्लाइंट को रिलीफ दिलाओगे, आप देखो दो, दो या चार साल के अंदर अंदर आप भी अगर इस पोजीशन में ना आ जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं होंगी। मुद्दे वाली बात, सबसे पहली बात, बहुत सारे वकील ऐसे भी हैं जो अच्छे वकील के साथ साथ एक्सपीरियंस हैं, जो केवल और केवल फाइल पढ़ने तक के पैसे अपने लेते हैं। जैसे एग्जांपल की मैं बात करूं, राम जेठमलानी जी थे, आ, वो जो है केवल और केवल फाइल पढ़ने के भी पैसे लेते थे कि भाई मैं तुम्हारे केस की फाइल पढ़ रहा हूं ना, उसका मैं प्रॉपर तरीके से चार्ज करूंगा, सीधी बात है। तो पहली बात ये हो गई। दूसरी बात यहां पे आती है कि अब कंसल्टेंसी फीस होती है। कंसल्टेंसी फीस का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी क्लाइंट एक वकील के पास आता है कंसल्टेशन लेने कि भाई मैं अपने केस को रिलीफ चाहता हूं, भाई देखो मेरे साथ ये अपराध हुआ है, मैं रिलीफ चाहता हूं। अब इस सिचुएशन में आप अपने क्लाइंट को कैसे कंसल्टेशन दे रहे हो, मतलब कंसल्टेशन अपना दे रहे हो कि नहीं नहीं आप ऐसे अपना मैटर को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, आप ये वाले ट्रिब्यूनल में जाके रिलीफ ले सकते हो, कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं है, आपका मैं एडीआर के थ्रू मैटर सॉल्व करा दूंगा, आपको कोर्ट जाने की जरूरत नहीं है, आपको इनफैक्ट कोर्ट जाना है तो हम ये ग्राउंड पेश कर सकते हैं ताकि कोर्ट जल्दी से जल्दी आपको रिलीफ ग्रांट कर देगा, ठीक है। ऐसे तरीके से आप कंसल्टेशन अपना चार्ज करते हो। बहुत सारे वकील ऐसे हैं पर मिनट का एक लाख रुपए अपना चार्ज करते हैं। आपको अगर इसकी जानकारी ना हो, आप लोग अच्छे वकील अगर आपको कोई रेफरेंस में है तो आप उनसे एक बार ये बात को कंसल्ट जरूर करिएगा। तो यहां पे एक घंटा, दो घंटा, आधा घंटा अगर आप दे, कंसल्टेशन देते हो तो पांच लाख रुपए, एक लाख रुपए, दो लाख रुपए वकील चार्ज करते हैं। अब तो ऑनलाइन का भी ट्रेंड आ चुका है, आप लोग भी गूगल पे चेक करिए कि लॉयर के कंसल्टेशन के लिए, तो वहाँ पे पर मिनट के हिसाब से हर कोई वकील ने अपना अपना प्राइस डेजिग्नेट करा होता है, तो इसको बोलते हैं कंसल्टेंसी फीस। दूसरी फी, तीसरी फीस हमारे यहाँ पे आ जाती है एंगेजमेंट फीस। एंगेजमेंट फीस का मतलब कि अब आपने हमारे साथ कंसल्टेशन कर लिया है, आप सेटिस्फाई हो गए हो कि हाँ भाई मैं जिस वकील से कंसल्टेशन लेने आया हूं वो बढ़िया वकील है और वो मेरा मुद्दा समझ चुका है, वो मेरे को अच्छे से रिलीफ दिला देगा, मैं इसको अपने केस के अंदर एंगेज करना चाहता हूं। अब इस सिचुएशन में यहां पर एंगेजमेंट फीस नाम की भी एक चीज होती है। एंगेजमेंट फीस का मतलब जब ये डिसाइड जब होती है पर तारीख के हिसाब से, पर डेट का जो वकील चार्ज करता है। अब यहां पे बहुत बड़ा डिफरेंस आता है कि भाई यहां पे अगर मान लेते हैं पर डेट लगी, वकील कोर्ट में आ गया, जज एब्सेंट हो गया या जज साहब ने केस को एडजर्न कर दिया, इस सिचुएशन में भी पर डे की फीस बनती है कि भाई इसमें वकील की गलती नहीं है कि केस एडजर्न हो गया या जज साहब एब्सेंट हो गए वगैरह वगैरह। जो प्रॉपर पर डे की फीस है वो बनेगी तो वो बनेगी, सीधी बात है। तो यहां पे फिर इसके बाद अपना एंगेजमेंट फीस जो एडवोकेट अपना एक प्रायर अमाउंट बताता है एंगेजमेंट करने के लिए कि भैया देखो मैं जो है पर डेट ऑफ हियरिंग का इतना चार्ज करूंगा, पांच हजार रुपए, दस हजार रुपए, पचास हजार रुपए, लाख रुपए, दो लाख रुपए, दस लाख रुपए पर हियरिंग का। आप लोगों को भी पता होगा दस लाख रुपए तक, बीस लाख रुपए तक, पच्चीस लाख रुपए तक आराम से पर हियरिंग का वो चार्ज करते हैं, बहुत एक्सपीरियंस एडवोकेट्स, अच्छा वकील होने के साथ साथ, ठीक है। अब हमारा हो गया एंगेजमेंट फीस और साथ में पर डे की जो हियरिंग होती है पर हियरिंग के तौर पे। अब इसके अंदर एक और फीस होती है जिसको हम बोलते हैं रिटेनरशिप फीस। ये रिटेनरशिप फीस वो होती है कि कंपनीज जो है किसी वकील के पास आती है कि भैया सुनो हम तुम्हारे को पैसे दे रहे हैं, ठीक है, तो तुम जो है हमारे मुद्दे के अंदर टांग मत अड़ाना, हमारे आ, का हम जो है केस अपना फाइल कर रहे हैं कंपनी के अंदर, ठीक है, तो तुम जो है केस हमारे अगेंस्ट में फाइल मत करना, ये रहो उस चीज के पैसे, ये रही तुम्हारी रिटेनरशिप फीस। तो हरीश साल्वे जी हैं हमारे इंडिया के अंदर, आप लोग उनका भी एक बार रिसर्च कर सकते हो। तो वो जब अपना कंपनी जो है उनको फीस पे करती है रिटेनरशिप के लिए भी, तो ये बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पे कंपनी जो एंगेज करती हैं ऐसे वकीलों को भी रिटेनरशिप की फीस पे करने के बाद में कि भाई आप अब हमारे क्लाइंट बन चुके हो, आप जो है अब हमारे केस के अंदर दखल अंदाजी नहीं दोगे, तो ये भी एक तरीके का फीस का अमाउंट होता है। बहुत सारे numerous of the cases daily basis पे फाइल होते हैं, डेली बेसिस पे भी पेंडिंग में है, बहुत ज्यादा वकीलों का चेंज करा जाता है। तो एक और फीस बनती है कि यहाँ पे जैसे कि आ, कोई पार्टी ने अपना वकील को एंगेज कर रखा है, लेकिन वकील जो है वो केस ढंग से लड़ नहीं रहा, रिलीफ नहीं दिला पा रहा, तो पार्टी क्या करेगी, उससे केस में परेशान रहेगी। तो पार्टी जो है जो दूसरे वकील को चेंज करती है तो दूसरे वकील का जो एक एंगेज करने के लिए जो पैसा बनता है, केस फाइल पढ़ने का पैसा बनता है, कंसल्टेशन का जो पैसा बनता है, पर डे ऑफ हियरिंग का पैसा जो बनता है, तो वो सारा फीस भी पार्टी को दोबारा पे करनी पड़ेगी एक नया वकील एंगेज करने के लिए। बट तो ये आपकी स्किल्स के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आप कितना अच्छे तरीके से यहाँ पे अपने क्लाइंट को डील कर पा रहे हो, अपना एक इमेज बना पा रहे हो अपने लीगल प्रोफेशन के अंदर। क्योंकि याद रखना, मूवीज में भी ये सबसे ज्यादा आपने सुना होगा, एक वकील की पहचान और एक वकील का नाम बहुत बड़ा रोल प्ले करता है पर्टिकुलर पूरे के पूरे लीगल सिस्टम के अंदर। अगर आप एक अच्छे वकील क्यों ना हो, लेकिन अगर आपका नाम थोड़ा सा खराब है या बैकग्राउंड लीगल प्रोफेशन के अंदर थोड़ा सा खराब है तो उस केस में भी आपको केस को प्रोसिक्यूट करने में बहुत मुश्किल आती है, क्योंकि जजेस भी ना थोड़े नाम से एक फेवरिज्म, वैसे तो दिखाते नहीं है फेवरिज्म नाम की चीज, मतलब जजमेंट के अंदर नहीं, थोड़ा सा यहाँ पे पार्टी को अलाउंस करने के लिए, अलाउ करने के लिए, फॉर एग्जांपल के तौर पे थोड़ा सा एक अच्छा वकील, नामी ग्रामी वकील होगा, तो वो वकील अगर डिमांड करा है साहब अभी मेरे को एडजर्न कर दो मैटर को, मेरे को जो है मेरा विटनेस अभी आ नहीं पाया, तो कोई बात नहीं, तो वो थोड़ा सा फेवरिज्म कोर्ट जो है दिखा देता है, चल भाई ठीक है मैं कोर्ट को एडजर्न कर देता हूं। इस केस में फेवरिज्म की मैं बात कर रहा हूं। अब दूसरी बात, यहां पे कोई ऐसा वकील है या जिसका थोड़ा नाम खराब है लेकिन वो अच्छा वकील है यार, एक्सपीरियंस वकील है, रिलीफ बहुत बढ़िया दिलाता है, लेकिन उस केस में वो वकील अगर कोर्ट से कुछ रिलीफ मांगना चाह रहा होगा तो वकील जज साहब को उसके अगर नाम के बारे में पता होगा तो यहां पे फेवरिज्म शो, फेवरिज्म में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, याद रखिएगा। बट अगर सॉलिड ग्राउंड है तो आप एडजॉर्नमेंट ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट मैं एक लॉजिक वाइज आपको बात बता रहा हूं तो कि जो कोर्ट के अंदर आपको फेस करने को दिखती है, मिलती है, और आपको इसका पहचानना पड़ेगा। पहचानने के बाद अपने अंदर कमियां जो है उसके अंदर वर्क करना आपकी जिम्मेदारी है। कोई भी दूसरा वकील, कोई भी आपका चाचा का वकील, कोई भी आपका रिश्तेदार वकील, कोई भी आपका पुराना वकील, कोई भी आपका दोस्त वकील आपको इसकी जानकारी बिल्कुल नहीं देगा कि भाई तुम्हारे को, तुम्हारे अंदर कमियां क्या है, तुम्हारे को अपनी कमियां को दूर कैसे करना है, दूर करने के बाद तुम एक अच्छा वकील के साथ साथ एक एक्सपीरियंस वकील कैसे बन सकते हो। मैंने भी आपको बस एक अपना पैटर्न बताया है ताकि आप तक मेरी बात पहुंच जाए, और जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि भाई आपको केवल ये नहीं है कि एलएलबी कर ली कि चलो भाई आता जाता मुझे कुछ नहीं है, जाऊंगा मैं कोर्ट में अपने यहाँ पे चेयर लगा के बैठ जाऊंगा या किसी सीनियर वकील के साथ एंगेज हो जाऊंगा, वो मेरे को जो केस देंगे, हाँ जी भाई मैं अपना केस अपनी लिटिगेशन चालू कर दूंगा। सॉरी, आप कभी भी अच्छे वकील ऐसे नहीं, एक्सपीरियंस वकील अच्छे आ, नहीं बन पाओगे। आप अच्छे वकील हो सकते हो लेकिन एक्सपीरियंस वकील नहीं बन पाओगे, याद रखिएगा। उसके लिए आपको अपने ऊपर इंडिपेंडेंटली वर्क करना मैंडेटरी है। ये बात मैं एक बार बोलूंगा, सौ बार बोलूंगा, आपको जब तक समझ में नहीं आएगी। ऐसे ही मैं आपको डेली बेसिस पे नई नई चीज आपको लिए मैं प्रेजेंट करता रहूंगा ताकि आप तक मेरी बात पहुंच सके और जो कमियां आपके अंदर है वो आप दूर कर सको। याद रखिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है और आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।